हिंदु धर्म के महापुराणों में से एक है गरुड पुराण जिसमें भगवान विश्णु ने व्यक्ति की कई ऐसी आदितों की बारे में बताया है जिसकी वज़से उसे कंगाल हुने तक की नौबत आ सकती है गरुड पुराण के मुताबिक जो व्यक्ति लक्ष्मी को सही तरीके से नहीं रख सकता ना तो उसके पास और नहीं उसके घर में लक्ष्मी का वास जादा दिनों तक रह पाता है आये जानते हैं गरोड पुराण के अनुसार व्यक्ति की कौन-कौन सी आदिते होती हैं जिनकी वज़े से वो लाइफ में अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स का सामना कर सकता है पहली बुरी आदत है काम से भागना गरोड पुराण के मुताबिक जो लोग काम से भागते हैं उनके पास लक्षमी कही नहीं ठहरती ऐसे लोग आलसी होते हैं या फिर किसी काम को करने से मना कर देते हैं इसलिए वो जिन्दगी में सक्सेस्फल नहीं हो पाते दूसरी बुरी आदत है देर तक सोना गरोड पुराण के मुताबिक अगर कोई व्यक्ति देर से सोता है और फिर सुबह तक सोता रहता है तो उसकी प्रॉब्लम्स कभी खत्म नहीं होती तीसरी बुरी आदत है रात में जूठे बरतन चोड़ना गरोड पुराण के अनुसार रात के खानी के बाद जूठे बरतनों को नहीं चोड़ना चाहिए ऐसे में ग्रहदोश का खत्रा बढ़ जाता है साथी लक्षमी भी नाराज हो जाती है चौथी बुरी आदत है साफ सफाई का खयाल ना रखना अगर कोई व्यक्ती साफ सफाई नहीं रखता तो लक्षमी जीव से नाराज हो जाती है ऐसे में माता लक्षमी चौकट से ही रुष्ट हो कर चली जाती है इसलिए साफ कपड़े पहने और साफ सफाई का खयाल रखे एस्ट्रो से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरे देखने के लिए बने रहे इंडिया टीवी एस्ट्रो के साथ